सब्सक्राइब को नाजरीन को शिर खबर नामे है तुछ वसाहिल मीन तुंदिस ख़दमत इसमस हजरत पेश खबरन हो तफसील ये अखरी इतना वानस्ताम अलाक समस गोल नहीं तबो दुल जरी होस तच्छ फोर्सेज अहलकारों तरप जानमल ताथ अंदी पाइक अलाक गेर समस निना आमई कपवेर इसमस पुलस तरप आज प्रेस कांफरंस उन्ट सांज करना आमउत ये दुरान एससफी कपवेर तफसीलात फराहम करान वनजी यदवाई जिलसमस नार्को टेरिसमस ख़ाप पुलस तरप खसुसी मुहिम शरू करने शामस तच्छ पुलस तरप औकिस मुसद्दिक के इतला मेलनस पेट पांजी तारा टंगडार समस कारवई अमनिमस अन्ना आमस ये दुरान मुखतार आहमद शाह नाओ काक नाओजवान गिरिफतार करना हूँ ये लजन तींदे कब्स निशे करोर वाद रप्यानी दे मलिया तो हेराइन ते बरामद करना हूँ कुफवड़ा पॉलिस में एक टिपिकल पाकिस्तान स्पांसर नार्को टर्र मॉडिल को अमबस्ट किया इस मॉडिल में इसी अपरेशन में एक मुक्तियाशा के नाम पे ये बंदा है मुक्तिया शा के नाम पर एबंदा पन जीता रखा है तंगदार में इसको गिरफतार किया इसी की कपजा से 9 kg heroin हम बरामत की इस 9 kg heroin की इसी इंट्रेशन मार्केट वैल्यू अबग 57 करोड है 50 to 60 क्रोड हम एक अफ़ते से कुछ स्पेस्पिक इंपूट्स पे इस ग्रूप को फालो करिया बहुत जगा तलाशी भी किया सक्सेसफुली कल रात कुपड़ा फोलीज और सिक्स जैकरेफ के साथ इस माडिल को पकड़ा ए स्मगलर मुक्तियार शाः पीओ के में पाकिसाने टर्रिश्ट के संपक में है केशपिर में टर्रिश्ट और्गनेशन को फैनाशली सपोर्ट करने के लिए इस सारे स्मगलर इस ड्रक्स जंदा में शामिल है यह बड़ा हवाला राकेट है, यह सारे ड्रक्स मंघलर्स ड्रक्स लेके पकसान से इधार वैली में टरिशन और को फंडिंग कर रहे हैं, बड़ा हवाला राकेट है वेर मोनी इस ट्रांसफर्राइब विताउट मुमेंट, अन फैनांस टो तरिशन आर्शन और करने के लिए और जांच करने के लिए एक स्पेशल इंवेस्टिक्टिव टीम बनाय गया एक एस्पे रैंक आफिसर विल लीड दे टीम और इसकेस में और अरेस्ट होने वाले हैं आपको रेगलेटल अपडेट्स भी हम खरेंगे बंडपूर पुलस तरप चाक मुस्द्दिक इतलाब मेल नस्पेट नादेल बंडपूर इसमस कारवई अमले मज अन्ना आमच या दोरान पुलस तरप सरकार तरप लूकन फराम करने इनवोल तमल बलेक मार्केटिंग सब्द नस्पेट मुजफर आमदवानी नावकाख करने शाहामुद या बर्च पुलस तरप लूना आमच जे हम्यावाल ची केस दर्ज करित मजीद ताहकीकात ज़री मुतहिद है मजलिस उलमा तरप चाओज सिर्नक रसमस प्रेस कांफरंस उनसांज करना आमच या दोरान उलमाव तरप नाराज गियूंद इजार करान वन नावजी युदवाई मीरवाईज कश्मीर मलवी महमद उमर फारोग वरी जिसास कुनवो पेट खान नजर बंतावन चामच तो उलमाव तरप तीजे रही हैं इसमांग करना आई ताहम चुन इंतिजामिया तरप कांग तुलना आमच प्रेस कांफरंस उनसांज करना आमच ये लजन सालान अमर नाथ यातरास मन्स लशवाद यात्रियन इनक इजाज़त दिन चामच इसलाम ने एत्यातात के चighing छो हुकम दिए हैं उसके मताबिक तमाम अुलमाने तक और रहबरी की है इसलिए कि साल से अब तक आप थरात ने देखा जन आम मकाथ तिवें फिकर के बलमाने बिल्कि कि आलम में पूरी दुनिया में अर्ब आज़िए में तमाम उलमाने त प्रतियाची तदाबीर अपनाने की हिदायत दी है अब भी हम उस पर काइम हैं लेकिन उसका मतलब यह नहीं है कि हम अपनी अबादात को छोड़ देंगे और इसलाम में दी हुई इज्टिमाइट की तरगीब और तर्तीव को हम बदल देंगे ऐसा नहीं हो सकता और पैदाद बताई गई है यह सारा मसला माई मुबारक में ही क्यों पैदा हो रहा है कम से कम हमको समझा दिया जाए इस बात को मस्जिद में सबसे बड़ी मस्जिदें जमू कश्मीर में जैमें मस्जिद है उसमें कितने लोग आते हैं वो सब के सामने हैं और दूसरी जगों हईवाईबर के चुछी ओवर लाहखं की इजाजत हो जाए उप पर लाक हूं की एजाजद हो जाए और यह छोटीछ जोटी मस्जिदें यह उनमें और एंब्स चラहां किराते हैं और और मुझरत का भी एचिGet हमां किरा आते हैं मास्कें जितनी हम लोग इस्तैमाल करते हैं शायद मीडिया वाले हज़राद के पास भी एक दिन ही होती है तो उसके बावजूद क्यों सिर्वी से एक नुक्ते को ले जायरा जा रहा है मेरा एक अहम सवाल है आप वज़राद मीडिया वाले हैं टिलिप गारडन फेस्टिवल के दिन कितने हजार लोग मौजूद थे और मुझे ऐसास है हमारा मुसल्मान मीडिया वाह था एक ने भी यह सवाल नहीं उठाया और उसी दिन फिर दूसरे दिन गाइड लाइन जारी हुई कि दोस्तों से ज़्यादा सोशल किसी भी मजलस में नहीं आ सकते आज एक बार फिर हम सब मुत्तफ़का तोर पर और वियक आवाद मरकजी हुकूमत और जोओं कश्मीर के हुकाम से एपील करते हैं कि वो रमजान अलमबारक के मुकद्स और मुतबर्रक महीने की आमद के पेश नजर जनाब मीरवाई साब की फूरी रहाई को यकीनी बनाएं ताकि मुसूफ सिद्यों पर मुहीत अपने पेशवर मीरवाई जने कश्मीर के नकशे कदम पर मरकजी जाम मस्जिद के मिंबर और महराब के साथ साथ काल अल्लाह काल रसूललाह के हवाले से अपनी मनस्बी जिम्मदारियां और फराइज अन्जाम दे सकें इस मरहले पर हमने ये भी फैसला किया है कि कल मुर्यवाई 9 अपरियल 2021 जमात अल्मबारक के मौके पर जम्मा कश्मीर के उलमा आहिमा और खकीब हजरात नमाज जमा के अपने खिदाबात और बेयानात में माह रमजान के आमद से कबल जनाब मेरवाई कश्मीर की फूरी रह पर मक्दम करना मुद ये लिजन आमया वाल प्रेस कांफरन सांस करना हो या दूरान फालस्तिन ती एराक सान इरान स्पट और इद पाबंद इन जिकर करन वनना आवजी एरान से बेहतर तालुकाद बना अपट्या अमरीका तर्फ कुष जरी And today, we're pleased to announce that working with Congress, we plan to restart the U.S. economic – U.S. economic, development, security, and humanitarian assistance to the Palestinian people. It includes $75 million in economic and development assistance in the West Bank and Gaza, $10 million for peacebuilding programs through the U.S. Agency for International Development, or USAID, and $150 million in humanitarian assistance for the U.N. Relief Works Agency, or UNRU. All assistance, of course, will be provided consistent with U.S. law. Assistance includes, among other things, support for small and medium enterprises' recovery from the effects of COVID-19, support for needy households to access basic human needs, including food and clean water, and support for Palestinian civil society. A portion of this funding will support the East Jerusalem Hospital Network, as it continues to provide the necessary and lifesaving treatments to Palestinians. This funding is in addition to the $15 million in humanitarian assistance to address COVID-19 pandemic and food and security that we announced last month. U.S. foreign assistance for the Palestinians serves important U.S. interests and values, including providing critical relief to those in need, fostering economic development, and supporting Israeli-Palestinian understanding, as well as security and stability in a volatile region. It aligns with the values and the interests of the United States, as well as those of our allies and partners. The United States is committed to advancing prosperity, security, and freedom for both Israelis and Palestinians in tangible ways in the immediate term, which is important in its own right, of course, but also as a means to advance towards a negotiated two-state solution. And I think this is worth reiterating, these are our early days, of course. We didn't go into these discussions this week expecting any immediate breakthroughs. We recognize this to be potentially the start of a process, knowing that we do have a long, potentially long road ahead. We've always said this will be hard, and I think that's also worth underscoring. It will be hard for several reasons. It will be hard because of logistics. These talks are indirect, and as a result, the mechanics of them can be cumbersome. It will be hard because these are very technical and complex issues. Again, these are not strategic talks, and that is in large part because the strategy, the desired strategic endpoint, is clear. It is what we have termed compliance for compliance. These talks ongoing in Vienna are about how we might get there. It will also be hard because this goes without saying, but there is a fair amount of distrust between the United States and Iran, which is both – which is predicated both on events of recent years, but also, of course, a much longer history between our two countries and, for that matter, between Iran and the international community. Now, I hasten to add that none of this isn't anything that we potentially couldn't overcome, but there will be challenges going forward. At the same time, and to your question, we continue to believe this is a constructive forum. The talks so far have been businesslike, and they have – they are doing what we envisioned they would do. And again, they are affording us a better understanding of Iran's thinking, and we hope that, in turn, Tehran will leave this round of talks with a better understanding of what we might be prepared to do. The team on the ground in Vienna has had consultations with our European allies as well as with our Russian and Chinese partners. They, in turn, have met with the Iranian delegation. So, in all of this, we have heard more about Iran's position. Our partners have, in turn, heard from us more about our position, which they have then relayed to the Iranians. And, in short, this is what we had hoped to accomplish at the outset. Really nothing more? In the interim, I am announcing that we are temporarily suspending entry into New Zealand for travelers from India. This will take effect from 4pm on the 11th of April, this Sunday. That allows us time to draft the legal orders that will be required. This temporary suspension will remain in place till the 28th of April. I want to emphasize that while arrivals with COVID from India has prompted this measure, we are looking at how we manage high-risk points of departure generally. This is not a country-specific risk assessment, but, of course, a risk assessment generally to ensure we better manage the number of cases that are coming in from those countries that are experiencing a surge. During this temporary suspension, the government will investigate options to manage risk. And, while, though, we have put in place previous travel bans on countries, we have never previously suspended travel to New Zealand citizens and residents. That's why I do want to assure you this is not a permanent arrangement, but rather a temporary measure until we are able to better understand and manage the country. The current situation we are facing and to see if there are ways to reduce the risk that actually travelers themselves are facing as they embark on their journeys. the government of the United States there is no place to distribute the project, even though his говорят Japanese members have changed that once they are covered by VIP banks. तो एमिरती कामिन हीज काम मजगेच वोच अन्यीन युद्जन ये मुकामिया मुकरर वक्तस मेट मुकमल करनियन वतिगाम दमाल हांजूरा को लगे मिसमेश तैमिसात कईया रियोशी मकान खोचिसतर सपुद मीद यलियाज अचानक नार जहर सपुद वन शीवान जे आज सुबहेच वतिगाम कल गे मिसमेश एक रियोशी मकानमज अचानक नार जहर सपुद मुद येमके जदसमेश नेसब दरजन रियोशी मकान हैनाई यदोई फायर सर्विस अमलत मुकेमे लूको तरप नार जप्रट को भुपरावनाओ ताहम चानार वो अरिदात समस्करोर वाद रप्यन हिद मलियतुक सामान नार भुज सपुद मुद यपर्च मुद तो इसरायालो तरप इंतिजामियास इंदाद फराहम करने चे अपील करना हमद आशास करें पर थोड़ा बहुत पानें कि आब आपस वापस हुए आचानास की अवलेबल मिन तेमसा ताना इसलिए यहाँ दूस हो रहे हैं ऐसे उकने कहीं तयाफ करें थाना तो इक पेनी करेत करें वह इन सुवन चार हज ऐसाच गरिये ब सुवन नाजरत करें तो ही जिना मैकन जामियान मारा साथ कहीं जामागर जहाए लाज़ा हैं भी क्या सोपर कजबसे तोलग थावन वाले लूको तरपुचे शिकायत बावान वन्ना आमजी युदवाई कजबस में ड्रैने सिस्टम ठीक करना सावाल कोम शुरू करना आई ताहम चिकाया कालपेट सुस्तर अफसर रिसान जरी यमकिन सड़क जेर्याब जिन सुच आम लूकन युद फेरन थोरन मुश्किल जो सपद मुद मुकेमी लूको तरपशी इंतजाम यास मांग करना आमजी कायम मज़गेश वुच अन्नी यें जुद जनलूकन बिचिन वोई मुश्किल दूर करनी यें आपने देखा होगा कि आज कल सिप्रिंग का सीजन चल रहा है तो सिप्रिंग में डाउन पोर बहुत होता है आपने गेट के पास देखा होगा कि पूरा गेट जो गेट का जो स्राउंडिंग एरिया पूरा वाटर लॉच्ट है पानी बहुत जमा है हमारी स्टूडेंट्स जब भी एंटर करते हैं उनकी इनिफॉर्म शूस बिल्कुल खराब होती है इवन सम्टाइम सबमर्जट कंडिशन में वह स्कूल एंटर ही करता है अब हमने आपने आउट आफ लोकल फंड यहां पे कुछ गाडियां डाली बराई की डाली है तो हम रिक्वेस्ट करते हैं कि डिपार्टमेंट इस इसू को देखें अड्मिनिस्ट्रेटर अड्मिनिस अच्छे फीट रह गई है रह गया रास्ता तो उनके लिए भी बहुत ज़्यादा मुश्किला यहां पर हो रही है तो इसे अलाब जो है यहां पर आप देख रहे हैं तो हम आला हुकाम से यही गुजारश करते हैं कि जो यह तोड़ा सा तेज चलें तो हम आला हुकाम जो ह यह दुश्वार्य हो रही है वो ना हूँ जिसास वाजमल अट अगस्त मारनुक पाताश को कम पुलीसा आप लिएस न्यू लाज पानिस्टाहविलस में तिमोकार नो पोस्माटम पुलीसान के तमसादन लड़की तो लड़की गरिफतार पाताश यही प्रासकालनी गुजिस्तान न्यूज वालनीश शुकूर थाट्रि डोड़के लूको तरफुचे शिकायद भावान वन्ना आमट युदवई कजबस में त्राफिक जाब नाकसद रेटर जाब सिस्टम तो दोई में और रंगों मुश्किल वेतरिंचे प्यावानती ये मामल कई आई फिर हुकामन इस नोट से मज आनना आव ताहम चुन काँ खदम तुलना मुद्ध येमकिन मुकैमी लूक आवलिन समझ हैना आई मुकैमी लूको तरपिचे इंतजाम यास मांग करना आमज़ आत्मामल स्कुन काई जोन दुनियों ये जनलूकन बिचिनवोईल मुश्किल दूर करने हैन जो सब्डिविजन ठाटरी है इस समय यहाँ पर जो अड़े का हो 42 लाग का टंडर हुआ है लेकिन अगर देखा जाए तो इस ठाटरी सब्डिविजन में अड़ा तो है इनी इतनी दिकते आ रही है लोगों को और जहां पर भी गाड़ी खड़ी कर दी है वहीं पर उसका गाड़ियों का पेंचर किया जाता है क्योंकि लगाएंगे कहां जब अड़ा ही नी हर सकूल हाईवे रोड के नजदीक है हर हास्पिटल भी हाईवे नजदीक है सब्डिविजन भी है और यहाँ पर ड्रेनेज सिस्टम का आपने देख लिया कि बिलकुल खुली है फुटपाथ लोगों को चलने के लिए नहीं है एक्सिडेंट यहाँ पर हर हफ़ते में एक बार होई जाता है टकर लग जाते है बच्चों को सुकूल नजदीक सारे हैं स्पीड ब्रेकर भी नहीं है इसलिए मेरी डिस्टिक इंतजामिया से और अल्टी गॉर्नर से यह रिक्वेस्ट है कि इसका फुटपाथ बनाया जाए और यहाँ पर अड़े का कुछ इंतजाम किया जाए सीडी चोना पुंची को लूको तरपुची शिकायद बावान वन नामद जी यदवे अलाकस मज चनाबच वसाई चिता है में हवाल कईयाई फिर मुतलिक माकम कन जाए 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 पर अड़े का इसका फिर नामद ये मकिन मुकिंट मुकिमी लूकान सथा मुश्किल वेतरिंगे प्याए मुकेमी लूकों तरपिचे इंतिजाम यास मांग करना हम जिस चनाब उच्वासाई दूर करना सवाल गसन संजी दे कदम तुलनीईन युद्जन लूकन मुजीद मुश्किल वेतरिंग पेन कि हमारे गाउं में पानी की बहुत ज्यादा किल्ट है और पाई पे मिच्षियें पर इसमें पानी नहीं दें रहें हमारी गॉपील है बार बार इसी बात पर हम कहरें हैं कि हमें पानी दिया जाए और हमें ये परेशानी ना आए मोत भी हो सकती है शादी भी हो सकती है न्याज भी हो सकती है अगर पानी ना होगा तो गर्मे काम करेंगे या पानी लाएंगे सबसे बड़ी मुश्कल हमारी के है गाउं सेडी चुहना की दो टाइ किलो मिटर हमें जाना पड़ता है पानी लाने के लिए और अगर महमान आ जाए वो अंदर बैठा रहता है तो हम पानी लाते है तो फिर आके उसकी महमान वाजी करते हैं डिसी पुइंच से यही अपिर रहेगी कि हमारे गाउं में पानी की परशानी जो है इसको दूर किया जाए यहां जो हमारी लाइन आने वाली थी हम लोगों को सफर करने के लिए इस सुगूल को पानी हमारी लाइन से दिया गया है अब हम यहां के A-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S-S- सारे से हम पानी लाते ही लेकिन पानी हमें मायासर नहीं होता है तो नाजरीन इस सिद्वोत कोशर खबर ना मान तो रिजी उचांग खुसूसी प्रोग्राम पांच का पांच मैदीव इजासत खुदा है सवाल